दोस्तों, आज के इस डिजिटल युग में जब भी कोई कस्टमर, चाहे वो किसी बड़ी कंपनी से कोई प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं, चाहे किसी छोटे दुकानदार से कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में जो भी कीमत उस प्रोडक्ट की बनती है तो उसकी पेमेंट वो डिजिटल पेमेंट के रूप में करता है, यानी कि ऑनलाइन भुगतान करता है उस दुकानदार को। अब वो Online Payment का जरिया कुछ भी हो सकता है, वो गूगल पे, फ़ोन पे, Paytm, credit card, debit card, net banking या अदर कोई भी ऐप यूज़ करके उसका भुगतान कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में उस कस्टमर का पैसा तो उस दुकानदार के पास आ जाता है, लेकिन उस दुकानदार की जो बैंकिंग ट्रांजैक्शन है, number of quantity of transaction की, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और ऐसी स्थिति में एक अकाउंटेंट को भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को पड़ती है, क्योंकि वो हर कस्टमर का एक नया लेज़र क्रिएट करते हैं और बाद में उसकी बैंकिंग ट्रांजैक्शन के अकॉर्डिंग उसकी रिवर्स एंट्री भी उसको करनी पड़ती है। क्योंकि कस्टमर का लेज़र इसलिए क्रिएट करना पड़ता है क्योंकि कस्टमर उस प्रोडक्ट के इनवॉइस की डिमांड भी करता है। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा ही होता है, भी आपके कस्टमर आपको ज़्यादातर Online Payment ही करते हैं, चाहे वो गूगल पे, फ़ोन पे किसी तरीके से भी करते हो, तो आपसे इनवॉइस की भी डिमांड करते हैं, तो आपको अलग-अलग लेज़र क्रिएट करने पड़ते होंगे। तो आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो भी आपके पास कस्टमर आएगा, अगर आपको वो Online Payment करते हैं तो आपका उस कस्टमर का लेज़र क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आपको केवल एक ही एंट्री से आपका बैंक जो लेज़र है वो भी आपके Bank Statement के अकॉर्डिंग मैच रहेगा और आप उस कस्टमर को उसी के नाम से इनवॉइस भी इश्यू कर सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और Smart Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को कर दीजिए लाइक और वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपका कोई भी क्वेरी हो, आपका कोई भी सजेशन हो तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है, आप हमारा पहला कोई वीडियो देख रहे हो, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर नॉलेजेबल के साथ प्रैक्टिकली वीडियो भी अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, हमें हर कस्टमर को एक सेल इनवॉइस भी देना होता है, तो हमें इनवॉइस जनरेट करना पड़ेगा सेल का। और सेल का इनवॉइस जनरेट करने के लिए हम गेटवे ऑफ टैली पे आके हम आएंगे वाउचर्स पर और उसके बाद में सेल वाउचर पर। अगर आपके पास डायरेक्टली यहाँ पे सेल वाउचर नहीं है तो आप यहाँ से एफ एट बटन प्रेस करके भी इस सेल वाउचर पर आ सकते हो। और हमें यहाँ पर देंगे इनवॉइस नंबर एक और उसके बाद में पार्टी अकाउंट नेम। तो दोस्तों, हमें पार्टी अकाउंट नेम में उस कस्टमर का नाम हमें यहाँ पर टाइप नहीं करना है और नहीं हमें यहाँ पर उस कस्टमर का लेज़र क्रिएट करना है जिसे हम इनवॉइस दे रहे हैं। अगर ऐसा कोई कस्टमर है जिसने हमें ऑनलाइन भुगतान कर दिया है और उसका पेमेंट हमारे बैंक अकाउंट में आ चुका है, तो हमें उस बैंक का लेज़र यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे जिस बैंक में वो पैसा हमारा आया है। अब जैसे मेरे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेज़र क्रिएट किया हुआ है, उस कस्टमर का पैसा मेरे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही आया है, तो मैं यहाँ से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेज़र सेलेक्ट करूँगा। ये मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेज़र क्रिएट किया हुआ है अंडर में बैंक अकाउंट रखते हुए।
और उसके बाद में नेम ऑफ आइटम यानी कि वो प्रोडक्ट हम यहाँ पे टाइप करेंगे जो हमने उस कस्टमर को सेल किया है, और यहाँ पे फाइव थाउजेंड और उसके बाद यहाँ पे रखेंगे सेल टैक्सेबल, उसके बाद में सी जी एस टी टैक्स और एस जी एस टी टैक्स। तो दोस्तों अब मान लीजिए ये जो इनवॉइस हमने इशू किया है ये मोहित कुमार का कोई हमारे पास कस्टमर है, हमने मोहित कुमार को ये इनवॉइस इशू किया है। तो उसके बाद हमें जो मोहित कुमार का नाम हमें एक बार नरेशन में हम लिख देते हैं। आपको मैं दो तरीकों से बताऊंगा। हमने एक बार मोहित कुमार का नाम नरेशन में लिखा है और इस वाउचर को हमने कर दिया एक्सेप्ट। अब मोहित कुमार ने हमारे से इस इनवॉइस की डिमांड करी है, तो हमें इनवॉइस मोहित कुमार को देना पड़ेगा, जबकि हमने मोहित कुमार के नाम से न तो कोई लेज़र क्रिएट किया और न ही उसी के नाम से कोई इनवॉइस बनाया है। तो हम एक बार इसी इनवॉइस को वापस ओपन करेंगे, हम कीबोर्ड से पेज अप का बटन प्रेस करेंगे तो हम पिछले लास्ट जो हमने इनवॉइस जनरेट किया उस पर आ जाएंगे। और अब हम एक बार इसका प्रिंट प्रीव्यू देखेंगे। तो कंट्रोल पी बटन मैं प्रेस करूँगा और उसके बाद हम जाएंगे प्रीव्यू पर। तो जैसे हम प्रीव्यू पर जाएंगे आप देख रहे हो ये जो इनवॉइस बना है ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से इशू हो चुका है, जबकि हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ये सामान सेल ही नहीं किया है, हमने सेल किया है मोहित कुमार को। तो हमें चाहिए भी मोहित कुमार का नाम इस कंसाइनी नेम में और बायर नेम में आना चाहिए, और उसका जो नाम आ रहा है अभी प्रेजेंट टाइम में वो इस नरेशन में आ रहा है, यहाँ पर इस रिमार्क में। अब इससे कस्टमर सेटिस्फाई भी नहीं है। अब कस्टमर ये कहता है भी मेरा नाम बायर्स की डिटेल में आना ज़रूरी है, मेरा एड्रेस भी वहाँ पर रहना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में हमें क्या करना पड़ेगा, तो वापस हम चलते हैं बैक और इसी इनवॉइस पर हम वापस आएंगे। दोस्तों अगर कस्टमर चाहता है भी मेरा नाम है जो बायर्स के कॉलम में आना चाहिए और मेरा एड्रेस भी आना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सेल वाउचर पर रहते हुए एफ बारह हम प्रेस करेंगे और एफ बारह प्रेस करने के बाद हमारे सामने एक ऑप्शन आएगा इस जर्नल डिटेल में, प्रोवाइड बायर्स डिटेल। तो ये ऑप्शन अगर आपके पास नो है तो आपको इसको यस करना पड़ेगा। तो मैं इसको करूँगा यस और बाकी किसी भी फीचर को मैं चेंज नहीं कर रहा, इस कंट्रोल ए के साथ इस विंडो को करूँगा एक्सेप्ट। अब जैसे हम स्टेट बैंक पे इंटर आके इंटर प्रेस करेंगे तो हमारे सामने ये पार्टी डिटेल्स की एक विंडो ओपन होएगी। अब इस बायर्स का जो हमें ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर और इसका नाम अभी आ रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो हमें यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को हटा के मैनुअल रूप से टाइप करना पड़ेगा मोहित कुमार का नाम। तो मैं यहाँ से टाइप कर रहा हूँ मोहित कुमार, एंटर प्रेस करूँगा तो न्यू पार्टी में ऑटोमेटिक ही नाम आ जाएगा। और उसके बाद में इसका एड्रेस, जो भी जिस एड्रेस के नाम से ये इनवॉइस बनवाना चाहता है, तो मैं एक बार यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ रायसिंह नगर और उसके बाद में यहाँ से हमें उसका मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। और उसके बाद में स्टेट राजस्थान, और हमें जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप में अनरजिस्टर्ड रखना है। और उसके बाद में कंसाइनी नेम में भी स्टेट बैंक को हटा के यहाँ पे हम टाइप करेंगे मोहित कुमार। और उसके बाद में सेम वही एड्रेस हमने यहाँ पे टाइप कर दिया। जीएसटी नंबर हमें देना नहीं है और प्लेस ऑफ सप्लाई भी हमें राजस्थान ही रखना है। अगर ये अदर स्टेट का है तो हमें यहाँ पे उस स्टेट का भी सिलेक्ट करना पड़ेगा जिस स्टेट में ये रहता है। और उसके बाद में इस वाउचर को हम करेंगे एक्सेप्ट और हमने इसको वाउचर को वापस सेल कर दिया। अब हम एक बार कीबोर्ड से पेज अप का बटन प्रेस करेंगे तो वापस हमारे सामने वही इनवॉइस आ जाएगा। अब हम कंट्रोल पी के साथ बटन प्रेस करेंगे, अब इसका प्रीव्यू हम देखेंगे। तो जैसे हमने इसका प्रीव्यू देखा है तो अब आप देख रहे हो अब इसका जो इनवॉइस है वो पर्टिकुलर मोहित कुमार के नाम से इश्यू हो चुका है। पहले यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम आ रहा था। तो दोस्तों ये हमने हमको मोहित कुमार के नाम से कोई लेज़र क्रिएट नहीं किया है, ये हमने एक टेम्परेरी रूप से हमने कस्टमर का नाम टाइप किया है ताकि वो हमारे इस इनवॉइस पर प्रिंट होके आ सके। अब आप देख रहे हो इसमें न तो कोई कंसाइनी नेम में कोई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम आ रहा है और न ही बायर्स में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम है। तो यहाँ पर मोहित कुमार के नाम से ये इनवॉइस जनरेट हो चुका है। तो हम इसी इनवॉइस का हम प्रिंट आउट लेके मोहित कुमार को दे सकते हैं और इसका रिमार्क्स में भी नाम है जो मोहित कुमार ही रहेगा। और वापस आते हैं बैक और इस वाउचर को करते हैं कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट। तो अब हमें देखना है भी हमारा जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है उस स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लेज़र में पाँच हज़ार रुपये अमाउंट है जो डेबिट हुई है या नहीं हुई है। तो इसके लिए हम वापस गेटवे ऑफ टैली पर आएंगे, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर आएंगे और उसके बाद अकाउंट्स बुक पर आएंगे और लेजर्स पर आएंगे। तो अब हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेज़र ओपन करेंगे। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पर उस पाँच हज़ार रुपये की जो अमाउंट है वो हमारे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लेज़र में डेबिट हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में हमें इसी टाइप के इनवॉइस है जो जनरेट करनी पड़ेगी, अदरवाइज हमारे पास इतनी ज़्यादा नंबर बैंकिंग ट्रांजैक्शन हो जाएगी कि हमें हर टाइप के कस्टमर का लेज़र क्रिएट करना पड़ेगा और उसके बाद में हमें Bank Statement के अकॉर्डिंग उसकी रिवर्स एंट्री भी करनी पड़ेगी। बैंक को डेबिट करेंगे, कस्टमर को क्रेडिट करेंगे, पहले हम कस्टमर के नाम से इनवॉइस बनाएंगे। तो बहुत सारे ऐसे अननेसेसरी हमारे यहाँ पर लेज़र क्रिएट हो जाएंगे टैली सॉफ्टवेयर में, चाहे सॉफ्टवेयर कोई भी चाहे हम यूज़ कर रहे हो। अगर हमारे पास कोई कस्टमर ऐसा है जो रेगुलर नहीं है, हालांकि कभी कभार आता है और हमें गूगल पे के थ्रू या फ़ोन पे के थ्रू भुगतान करते हैं, तो हमें इसी टाइप की एंट्री करनी चाहिए। अगर वो हमारा रेगुलर कस्टमर है तो हमें उसके नाम से लेज़र क्रिएट कर लेना चाहिए।
तो ये तो था अगर वो हमें डायरेक्ट हमारे पैसा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लेज़र में आ चुका है तो। अब कई बार कस्टमर ऐसा भी होता है भी वो हमें पेटीएम वॉलेट के थ्रू भुगतान करता है और हमने हमारे बिजनेस में एक पेटीएम वॉलेट भी बना रखा है। तो ऐसी स्थिति में हमें करना क्या पड़ेगा, एक पेटीएम वॉलेट के नाम से लेज़र क्रिएट करना पड़ेगा, जो कि मैंने कर रखा है, आपको दिखा देता हूँ मैं। अल्टर में आऊँगा, उसके बाद हम लेज़र में और पेटीएम वॉलेट, तो इसको भी हम Paytm wallet under bank account रखेंगे। अगर जब भी कोई कस्टमर हमें उस प्रोडक्ट का भुगतान अगर पेटीएम वॉलेट में करता है तो सेम ट्रांजैक्शन हमें इसी तरीके से करनी पड़ेगी। और अब हम यहाँ पे पार्टी अकाउंट में नेम में इस पेटीएम वॉलेट को सेलेक्ट करेंगे और पेटीएम वॉलेट को सिलेक्ट करेंगे तो इस बायर्स जो डिटेल आ रही है इसमें उस कस्टमर का नाम हम मैनुअल रूप से टाइप कर सकते हैं। तो आप यहाँ से ये न्यू पार्टी पे भी जाके कर सकते हो, यानी कि ये एक टेम्परेरी रूप से लेज़र क्रिएट हो रहा है, कोई परमानेंटली लेज़र क्रिएट नहीं हो रहा है। तो अगर उसके बाद में हमें डिटेल देखनी हो भी हमने किस किस कस्टमर को सामान हमने सेल किया है, तो इसकी रिपोर्ट हम जीएसटी रिपोर्ट के थ्रू जाके भी देख सकते हैं। किस तरीके से देखेंगे वो भी हम आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम जाएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर और उसके बाद हम जाएंगे जीएसटी रिपोर्ट्स पर और जीएसटीआर वन पे। और आप देख रहे हो हमने एक ही सेल इनवॉइस बनाया था और वो हमारा इस बी टू सी में आ चुका है एक इनवॉइस। और इस पर हम इंटरप्रेस करेंगे और एक बार और इंटरप्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो इस पर्टिकुलर में उस मोहित कुमार का नाम आ गया है। अब यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको शो नहीं करेगा क्योंकि हमने जो टेम्परेरी लेजर बनाया था वो मोहित कुमार के नाम से है और उसी नाम से हमें यहाँ पर शो होएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके बिजनेस में ट्रांजैक्शन होती रहती है गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम के थ्रू, तो आप इस तरीके के ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी ज़रूर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी ज़रूर क्लिक कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।